नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज हम बनाने वाले हैं दिवाली के लिए बहुत ही स्पेशल और एक हेल्दी सी रेसिपी। वैसे तो बहुत सारे स्वीट्स आप खाते रहते हैं दिवाली पे, तो क्यों ना इस बार कुछ हेल्दी बनाया जाए। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है लगभग half cup chia seeds. Easily आपको मार्केट में किसी ग्रोसरी स्टोर पे मिल जाएगा। और यहाँ पर मैंने डाल दिया है इसमें लगभग दो टेबल स्पून नॉर्मल जो कोकोआ पाउडर आता है ओरिजिनल, बिल्कुल भी स्वीट वाला नहीं है ये, नॉर्मल कोकोआ पाउडर जो आता है ओरिजिनल, वो मैंने इसमें यूज़ किया है। Then मैं यहाँ पर ले रही हूँ coconut milk. आप अगर आपके पास कोई भी नट मिल्क है वो यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल मिल्क भी इसमें डाल सकते हैं। और थोड़ा सा स्वीट करने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ हनी। आप मेपल सिरप भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप स्टीविया भी यूज़ कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग जो भी अवेलेबल आपको ईजिली मिल जाए आप वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी ताकि सो हमारा जो चॉकलेट का पाउडर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। coconut milk काफ़ी हैवी होता है और काफ़ी मैंने यहाँ पे फुल फैट लिया है, आप चाहें तो लो फैट मिल्क इसमें यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे सिनेमन पाउडर ले लिया है, उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा, चॉकलेट के साथ कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा आता है इसका और काफ़ी अच्छा फ्लेवर भी इससे अच्छा आता है। तो ये देखिए, ये मैंने बनाकर रेडी कर लिया है। अब हम एक सेकंड वर्जन बनाएंगे। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बनाना, एकदम राइप बनाना है ये। तो इसे अच्छे से आप पहले क्रश कर लें। मैं यहाँ पे फोर्क यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो मिक्सी में भी इसे मिक्स कर सकते हैं। तो आप अच्छे से इसमें क्रश करने के बाद में आप कोई भी फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। Same half cup chia seeds मैंने फिर से इसमें लिए हैं, थोड़ा सा मैंने हनी इसमें यूज़ किया है। और यहाँ पे इसको मैंने भिगोने के लिए यहाँ पे यूज़ किया है नॉर्मल मिल्क, नॉर्मल गाय का दूध यूज़ किया है। तो आप कोई भी नट मिल्क यूज़ कर सकते हैं, वो काफ़ी हेल्दी है। नॉर्मल मिल्क है, गाय का है, वो भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी मिल्क आप यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा सिनेमन इसमें मैंने डाल दिया है, तो इससे भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर इसमें आ जाएगा। तो अच्छे से मैं सारा मिक्सचर जो है मिक्स करके रख दूंगी ताकि जो जब ये फूल जाएं, चिया सीड्स को हम लगभग पाँच से छः घंटे के लिए रखेंगे। मैं इसे फ्रिज में रख देती हूँ कवर करके, सिक्स टू सेवन आवर रख सकते हैं, ओवरनाइट आप इसे रख सकते हैं, नहीं तो फोर आवर के अंदर ये अच्छे से थिकन हो जाते हैं, अच्छे से रेडी हो जाते हैं, काफ़ी स्वेलो हो जाएंगे। तो आप देख रहे हैं काफ़ी गाढ़ा हो चुका है ये मिक्सचर।
तो आप इसे सर्विंग बाउल में ही डालें। यहाँ पे मैं पुडिंग बनाने का सोच रही हूँ। पहले मैंने एक लेयर लगा दी है चिया सीड्स की, chia pudding की। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े से बनाना। आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप कोई फ्रूट्स भी यूज़ कर सकते हैं। फिर से मैं लेयर यूज़ कर रही हूँ chia pudding की। आप इसे ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं, आप इसे एज ए डेजर्ट भी सर्व कर सकते हैं। और अभी दिवाली है, दिवाली पे बहुत ज़्यादा मीठा आप नहीं पसंद करते हैं या कुछ हेल्दी स्वीट लेना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा दिवाली पे लेने का। यहाँ पे मैंने कुछ फ्लेक्स ले लिए हैं कोकोनट के, वो भी काफ़ी अच्छा टेस्ट देते हैं चॉकलेट के साथ में, और बनाना और चॉकलेट का कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है। तो आप इसमें काफ़ी सारे वेरिएंट्स बना सकते हैं, विदाउट चॉकलेट, चॉकलेट के साथ, बनाना के साथ, या फिर स्ट्रॉबेरी है या ब्लूबेरीज हैं, और भी काफ़ी सारी फ्रूट्स जो हैं उनके साथ आप कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। एप्पल के साथ भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दूसरा जो बनाना का जो वर्जन था वो मैंने इसमें डाल दिया है। तो आप सर्विंग के टाइम पे आप इसमें कोई भी चीज़ें, फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स, सीड्स अगर आपके पास है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने घर पे स्ट्रॉबेरी का जैम बनाया था, वो जैम मैं इसमें डाल रही हूँ। नॉर्मल मैंने स्ट्रॉबेरी ली और उसका मैंने थोड़े से नींबू के साथ में और थोड़ा सा हनी के साथ में उसका जैम बनाया था। और ये हम डाल रहे हैं पीनट बटर। पीनट बटर भी होममेड बनाया है मैंने। पीनट बटर के साथ भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा इसका और काफ़ी प्रोटीन भी आपको मिलेगा। तो ये फुल पावर पैक आपका ब्रेकफास्ट, आपकी डेजर्ट रेडी है। तो आप इस बार दिवाली पे यही बनाइए और हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह की वीडियोस हमारे चैनल पे आती रहती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।